बिसमिल्ला इरह्मान इरहीम, असलाम उलेकुम आज का जो हमारा next topic of discussion है वो है एप्लिकेशन्स आफ डॉपलर effect प्रिविएस वीडियो में हमने काफी detail के साथ डॉपलर effect को study किया है आज की वीडियो में हम डिसकस करेंगे इसकी applications को तो देखते हैं कि हमारी फर्स्ट अप्लिकेशन हम से क्या कह रिया है डॉपलर इफेक्ट की तो फर्स्ट इसके अप्लिकेशन है रेडार आपने काफी दफ़ा रेडार का नाम सुना हुआ होगा तो इससे बनता क्या है कि रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग अब देखें इसे हम क्या करते हैं रेडार से हम फाइंड करते हैं अगर हमारी पकिस्तान की सरहद में कोई बाहर से जहाज इन हो रहा है तो हम मालूम कर सकते हैं रेडार की मदद से कि हमारी सरहद में कोई बाहर से जहाज आ रहा है या नहीं आ रहा है उसके बाहर अगर कोई हमारी सरहत से कोई जहाज जो है कोई एरो प्ले जो है वो दूर जा रहा है तो वो भी हम मालूम कर सकते हैं रेडार की मदद से मतलब radar की मदद से हम मलوم कर सकते हैं कि कोई object हमारी फ़िजा में आ रहा है कितनी speed से आ रहा है किस direction में आ रहा है किस height पे आ रहा है तो ये हम radar की मदद से find कर सकते हैं और कैसे find कर सकते है वो चीज़ देखें دیکھlor radio मतलब क्या कि radar में जो हम use करते हैं क्या यूज करते हैं रेडियो वेज यूज करते हैं डिटेक्शन मतलब किसी अबजेक्ट के हम डिटेक्शन करते हैं जो फिजा में हमारी सरहत के करीब आ रहा है और एंड रेंजिंग और डिस्टेंस फाइंड करते हैं कि कितना दूर है वो हमारी सरेडार सिस्टम से तो किस से फाइंड करते हैं एमारे पास एरो प्लेन है और ये हमारे पास क्या है ये हमारे पास रेडार है ये रेडार है और ये क्या है एरो प्लेन है और एरो प्लेन क्या का रहा है सरहत के अंदर आ रहा है सरहत के अंदर आ रहा है तो हम रेडार से क्या करते है रेडियो वेज को भ तकराती हैं तो क्या करती हैं वापस आती हैं और हम receiver में इनको receive करते हैं जो कि कर रिसीविंग waves एक दफाए यह गई इस plane से टकराएं प्लेयं से टकराएं अगर reflect होके वापस आई अब जो reflect होके वापस waves आई है यह हमें बताएंगी कि यह plane इस सरद के अंदर आ रहा है यह इस ये वेव्स हैं तो इनकी वेवलेंट इतनी है अगर हमारे पास ये वेव्स हैं तो इनकी वेवलेंट इतनी है तो नीचे वाली शौटर वेवलेंट की है उपर वाली लॉंगर वेवलेंट ही है अगर जो वेव्स चक्रा के आ रही है वो शौटर वेवलेंट की है इसका मतलब ह जहाज हमारी सरहत के अंदर आ रहा है तो इनी वेवलेंड 뛰सों की वेवलेंड की फ्रेक्वेंसी से हम आज इस जहाज की स्पीड कितनी है Oके हो गया तो इस तessä हम फाइड करते है अच्रा अगर यह जहाज मारी सरहत से दूर जा रहा है तो तो यहां से रेडार से रेडियो वेव्ज निकलेंगी, इससे टक्रा के वापस आएंगी, अब यह जो टक्रा के वापस वेव्ज आ रही हैं, इनकी वेवलेंथ बड़ी है, यह लॉगर वेवलेंथ की है, इसका मतलब है कि जहाज हमारी सरह से दूर जा रहा है, यानि अगर श सोनार. वो क्या है सोनार. सोनार से बनता क्या है? साelles अव hack and range. मतंब हम सांड को यूज करेंगे किसी चीज़ को navigate करने के लिए wszystk किसी चीज़ को detect करने के लिए and ranging और इसक का médico distance find करने अब सुनार क्या टैन्य टेकनिक है? इसमें हम न,到了 sonic sound ूज那个 ultra sound ways use करते हैं जिनकी frequency काफी ज्यादा होती है तो हम जब वो ways use करते हैं इसको हम use किसलिए करते हैं पहले वह चीज़ देख लेते हैं देखें underwater अगर कोई object है ना underwater है अच्छे से समूंदर है समूंदर के ओपर shift float कर रहा है तो underwater कोई object है हमें नहीं पता वो है या नहीं है वो कौन सा object है किस तरह का हमें नहीं पता उसको detect करने के लिए हम ये सोनार use करते हैं उसके बाद जो sea है जो समूंदर की depth है वो find करने के लिए हम क्या है सोनार को use करते हैं यानि कहां पर depth ज्यादा है कहां पर depth काम है तो उसके लिए हम सुनार को यूज करते हैं, यानि sound waves को यूज करते हैं, अब किस तरह से यूज करते हैं, for example, वो चीज देखते हैं, सब मेरीन, सब मेरीन आपको पता है कि पानी के अंधर फ्लोट करती हैं, अब सब मेरीन की direction क्या है, उन सब मेरीन की speed क्या है, और उनके बार नीचे कोई अब्दोज जिसकाम अब्दोज भी चाहते हैं submarine है या नहीं है हमें नहीं बता यहां से हम क्या करते हैं transmitter होता है इसको मैं T से शो कर रहा हूँ concern यहांपर क्या है receiver है जहाओध के नीचे ही लगी होते है तो transmitter से हम क्या करते हैं sound waves को अल्ट्रा साउंड वेव्स को हम फैंकते हैं लॉंगी टूडल वेव्स होती है ना और साउंड वेव्स को यूज करते हैं क्योंकि ये वाटर में काफी दूर तक ट्रेवल कर सकते हैं तो साउंड वेव्स को हम यहां पर यूज करते हैं एंडर ग्राउंड या जो कोई object है उसकी speed कितनी है और उसका हमारे इस ship से distance कितना है तो हमें पता चल जाता है ऊके हो गया इसी तरह हम जो एंडर ग्राउंड जो हमारे पास सी की depth है जो समुन्दर की depth है वो भी हम इसे find कर सकते हैं इसी sonar system को use करके हमारे पास अगर यह वाटर है ठीक है और माल नहीं यहां पर ना कुछ चटान आ गई है यहां पर क्या है कोई भी चटान आ गई है यहां पर ऐसे कुछ चटान है और यहां पर कुछ ऐसे कुछ बड़ी चटान है यहां पर कुछ इस तरह की ऐसे ना चिटाने बनी हुई है जहां पर चिटान ऊची है यहां पर बहुत जादा गिराई में गई हुई है यहां पर चाटान है थोड़ी सी उपर है तो हम क्या करें कि जो sound waves हम बेजते हैं जो एको की सैंस में हमारे पास वापस आती है ये क्या है ट्रांस्मिटर ये क्या है रिसीवर है तो अगर ट्रांस्मिटर से वेवस निकली है और इस चटान से टक्राग ऐसे वापस आ गई तो हमारे पास इन जो वेवस वापस आई हैं ultra sound wave वापस आई है इनका distance क्या होगा कम होगा क्यों इनका जो time इनको लगा है जाने में और आने में वो कम लगा है ठीक है इसी तरहां अगर यहां से जहाज थोड़ा सा इधर ट्रैवल करें यहां से transmitter से waves निकलें और यहां पर टक्राएं यहां से वापस आएं तो जाहिरा time ज गहराई ज्यादा है कहां पर गहराई कम है वो चीज़ हम find करने के लिए locate करने के लिए हम यह solar system को use करते हैं और हम sound waves को use करते हैं और यह ultra sound waves आप टक्राएं के वापस आते हैं एक eco produce होती है उसी eco को हम receive करते हैं जिसके जरीए से हमें पता चाल जाता है कि underground जो sea की स्री अंड उसकी direction की तरह वो जा किदर रही है यह सारी चीज़े हम क्या कर सकते हैं इस solar system से find कर सकते हैं next आता है speed of star अब देखे star अगर हमारे जमीन की तरफ को star आ रहा है या हमारे जमीन से कोई star दूर जा रहा है उसके कितनी speed है यह हम find कर सकते हैं application of Doppler effect में ही अब किस तरह से find करते ह सकते हैं वो हम किस तरह से find करते हैं spectrum के जिरिये से कोई star है उसकी speed कितनी है और वो हमारी अर्थ से दूर जा रहा है यह हमारी अर्थ के करीब आ रहा है अब देखें star की अपनी light होती है और याद रखें कि star में fusion reaction में मैंने एक वीडियो बना कर रखे ही है second year में आती है बार तो fusion reaction होती है और fusion reaction कौन से elements देते हैं hydrogen और helium सार में और भी elements होते हैं लेकिन ज़्यादा तर जो होती है इसमें element वो hydrogen और helium होता है तो उसकी विज़े से क्या है एक light वो produce होती है वो ही light हमारी अर्थ तक पोई दे जिसका हम spectrum एक बनाते है क्या हम बनाते हैं एक spectrum बनाते है उस और जो laboratory में हमने spectrum बनाया है उसको और जो star के जरीए से spectrum बनाया है उसको हम compare करते हैं और फिर हम देखते हैं कि star हमारी अर्थ से दूर जा रहा है या क्रीब आ रहा है उसकी speed कितनी है वो कैसे करते हैं वो चीज़ देखते हैं यह हमारे पास एक spectrum है जो हमने laboratory में बनाया है ज और ये जो black lines ही हैं, ये हमारे पास शो करें absorption spectrum को, इसमें तो और भी बहुत से colors होते हैं, लेकिन समझाने के लिए, मैंने इतने ही बनाई हुए हैं, एक चीज को समझाने के लिए, spectrum actual में ऐसा नहीं है, इसमें और भी colors होते हैं, लेकिन हमारा मकसर red और blue color के साथ है, इस वर इस spectrum हैं, जो हमें stars के जरीए से हासिल हुए हैं, अब वो देखते हैं किस तरह से हासिल हुए हैं, देखें, हमने इस absorption spectrum पे गोर करना है, ये जो black सी line है, इनको आपने गोर से देखना है, ठीक है कि ये किस तरफ shift का रही हैं, देखें, अगर तो हमारे पास जो star है, जो star है, वो अगर हमारी अर्थ से दूर मूव का रहा है, अर्थ से क्या मूव का रहा है, दूर मूव का रहा है, तो जो हमारे पास ये जो absorption spectrum है, ये shift हो जाएगा red end की तरफ, इसका मतलब है कि जो star से light आ रही है, वो longer wavelength की है, याद रखें कि जो red color होता है, जो red color होता है, इसकी wavelength बड़ होती है, और जो blue color होता है, इसकी wavelength शाटर होती है, तो अगर ये जो absorption spectrum है, ये red color की तरफ शिफ्ट कार गया है, इसका मतलब है कि हमें longer wavelength emitted मिल रही है, इसका मतलब ये हुआ कि जो star है, वो हमारी अर्थ से दूर जा रहा है, वो हमारी अर्थ से दूर जा रहा है, अब अगर for example star है, अक्सर बच्पन में मिलते होते थे, star है अगर ये हमारी अर्थ के करीब आ रहा है, अगर star हमारी अर्थ के करीब आ रहा है, तो जो इसका spectrum होगा, वो किस तरह से होगा, उसमें ये absorption spectrum है, ये shift कार जाएगा blue end की तरफ, पहले red end की तरफ shift किया था, अब blue end की तरफ shift कार अब blue end की तरफ shift करेगा, इसका मतलब blue की क्या होती है, shorter wavelength होती है, इसका मतलब ये है, कि जो star है, वो हमारी अर्थ की तरफ आ रहा है, और हमें shorter wavelength मिल रही है, याद रखें कि जब कोई चीज हमारी तरफ आ रही हो, तो इसका मतलब shorter wavelength दूर जा रही होतो longer wavelength होंगी, ठीक है, तो अगर ये इस एक की तरफ आ रहा है, तो absorption spectrum blue end की तरफ shift कर देगा, इसका मतलब है, इस चीज को हम कहते है, blue shift, हमें blue shift मिलेगी, और इसको हम क्या कहते है, red shift हमें मिलेगी, red shift का मतलब longer wavelength है, star दूर जा रहा है, blue shift का मतलब shorter wavelength है, इसका मतलब स्टार करीब आ रहा है, तो उस वो मेशा ready मिल रहा है, galaxy's, जो galaxy's है, उन से आने वाली light है, जो star से आने वाली light है, उसका हम spectrum देखते हैं, तो मेशा जो हमें वो अकसर ready मिलता है, 99% chance है को वो ready मिले, इसका मतलब ये है, कि जो हमारी universe है, वो expand का रही है, star आईससर दूर जा रही है, galaxy's दूर जा रही है, हमार wavelength मिलती है, ये कहां से आ गई, चीक है, इसको पिजाबी में तो मूरी कहते है, जहां भी लड़े इतरा बड़ा वो कर देती है, तो, I hope so, कि ये आपको समझ आ गई होगी, next is, जो इसकी application आ रही है, वो speed of car, आपने देखा होगा कि, अकसर motorway police के पास, वो एक instruments होता है, जिसक speed से ज़ादा, इस speed की डिमर्ट से ज़ादा कार की speed नहीं होनी चाहिए, okay, और किसे radar speed trap, radar speed trap के जरिए से हम क्या करते है, speed आप vehicle find करते है, किसी गाड़ी की speed को find करते है, और, इसमें हम कौन से waves यूज करते हैं, इसमें हम यूाज करते है, MORE giờ करते हैं, हम क्या करते हैं उन Waves को ये Radar Street Speed Trīp है इसका Speed Gun भी कहते हैं यहाँ से Waves निकलती हैं और यहाँ से Waves निकलती के निकलके इस Gाड़ी से टकराएंगी और इस Gाड़ी से टकराके रिफ्लेक्ट होके वापस Receiver में आएंगी डिटेक्टर में आएंगी अब उस receiver से उस detector की मदद से जो reflected wave आई है वो इस receiver में आएंगी और इन इस receiver में जो reflected wave आई है उसको हम पर decode करते हैं जिसकी वज़ा से हमें पता चाल जाता है जो car है उसकी direction मारी तरफ है उसकी speed कितनी है जाहर उसकी wavelength और frequency में change होगा तो उसके जरीए से हम find कर सकते हैं कि ये जो reflected wave टकरा कर वापस आई है ये हमें बताए कि उस car की speed कितनी है तो ठीक है मतलब हर एक चीज़ फ्रेक्वेंसी का change आ रहे है मैंने का डापनेट फ्रेक्वेंसी का change और जब wavelength का change आएका तो frequency का भी change आएगा उस change की मदद से हम ये सारी चीज़ें find का रहे है next एक टकनीक आती है sonography एक टकनीक आती है sonography अब sonography क्या होती है कि जो major arteries होती है जिनमें blood flow का रहा होता है तो blood की speed हम find का सकते है sound waves को use कारके ultra sound waves को use कारके जिनके frequency high होती है उसको यूज़ करके हम blood की speed भी find कर सकते है मान लिए हमारे पास एक instrument है जिसमें ये एक transmitter लगा हुआ है और ये यहां पर receiver लगा हुआ है यहां से क्या होगा कि ultrasound waves आएंगी blood से टक्राएंगी और blood से टक्राएंगे reflect होगे इस receiver में जाएंगी वोई सारी पनानिक आनिया चालें को रिट्रांस्मीट हमने की उसे टक्रा के receiver में वापस गई फिर से आजाती है तो receiver में वापस आती है तो यह जो receiver में वापस आ रही है इनकी wavelength और frequency को देख कर हम देख सकते है कि जो blood है उसकी speed कितनी है जो blood flow है वो कितना हो रहा है तो इस फनामनों को हम क्या करें सोनोग्राफी और इसके लिए जो हम high frequency sound waves यूज़ करते है उनकी जो frequency होती है तो अक्रीबन 10 megahertz 5 megahertz से लेकर 10 megahertz तक होती है ओके हो गया इसी तरहां bats है चमकादड़े अज़ बैट्स को हम कहते हैं कि इनको ये side information में आके ये दोनों side information में है बैट्स को हम कहते हैं कि अक्सर कहा ज़ते हैं कि इनको रात में नजर नहीं आता तो देखें ये क्या करती है एक ना sound generate करती है एक eco generate करती है एक sound waves produce करती है अपने जो भी इनने खानों ना फूड को लोकेट करना हो तो कैसे या अपनी डिरेक्शन को चेंज करना हो तो साउंड को जिनरेट करती है अब फार एक बैट है एक चमकादर है वो अपना फूड को ढूंड रही है तो वो क्या करेगी साउंड वेस को जिनरेट करेगी अब वो साउंड वेस क्या होंगी उस इंसेक्ट के साथ उस अबजेट के साथ तकरा के वापस आएंगी यह उनको डिटेट करेगी और क्या करेगी उस तरफ जाएगी और उस इंसेक्ट को खा जाएगी यैने कि ये साउंड वेज मुझ से निकालती है और वे तकरागे जब उस फूड से टकरागे वापस आती है तो वहां से ये पहर देखती है कि वो फूड जाकर खा लेती है अब middle होता है कि ये साउंड वेज प्रोडियूस करती है इतनी frequency का sound सुन सकता है बट ये जो bat ये sound जो produce करती है वो होता है 160,000 Hz का जो हमारा कान सुनने नहीं सकता तो आप अक्सर के जहन में यही कोशन आता है कि ये sound सुनाई क्यों नहीं देता है उसकी frequency बहुत ज़ादा high होती है और हमारा कान ये ये रहे वो इतना capable नहीं है कि उस frequency को सुन सके तो ये जो है वो bats इस तरह रात को move करती है अपने मूँ से वो sound निकाल कर वो जो रिलेक्ट होके वापस आता है तो इस तरह ये direction बगारा को change करती है food बगारा को locate करती है और उस food को खाती है तो ये भी एक उद्रत का ही निजाम है तो ये था हमारा आज का topic application of doppler effect यहाँ पर chapter number 8 के तमाम topics की वीडियो कम्प्रीट होती है next video इंचाला होगी इसके exercise के short questions की फिर numericals की और उसके बाद ये chapter खत्र तो hopes हो कि आपको lecture समझ आ गया होगा thank you very much Allah आफिस